चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास बिना देर किए। तो आज हम बात करेंगे, आ, लास्ट में हमने क्वेश्चन नंबर नौ की बात की थी, ठीक है। तो आज हम नौ के बाद बात कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, ये जो प्रॉपर्टी नंबर सिक्स देख रहे हैं आप, क्या कहता है? ये कहता है कि अगर कोई Square नंबर है, अगर कोई Square नंबर है, ठीक है, तो वो आठ से भी कटेगा और क्या सोलह से भी कटेगा। अगर कोई Square नंबर है तो वो आठ से भी कटेगा और सोलह से भी कटेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई नंबर Square नंबर है, ठीक है, क्लियर, आठ से कटे और सोलह से नहीं कटे, ठीक है। यही है हमारा अगला पॉइंट। इसका लॉजिक भी समझो आप। इसका अगर आपको लॉजिक समझना है, हालाँकि लॉजिक की <clears throat> जरूरत आपको नहीं पड़ती है एग्जाम्स में, लेकिन जान लेने में कोई बुराई नहीं है। देखिए, ये बात तो क्लियर है कि कोई भी Square नंबर है, अगर ये चौसठ है तो अब ये आठ से भी कटेगा और ये सोलह से भी कटेगा। और मैं एक बात आपको बता चुका हूं, Square नंबर है, इसका पता लगाने का कोई तरीका नहीं है। हम ये बता सकते हैं कि Square कौन सा नहीं है, हम एलिमिनेट कर पाएंगे, हम सही आंसर का जवाब नहीं दे पाएंगे, ना Square Root में, ना Square में, ना Square Root में, ना Cube Root में। हम देखकर किसी का भी आंसर नहीं बता सकते जब तक हम प्रोसेस को फॉलो ना कर लें, ठीक है। इस बात से आप लोग सहमत होंगे। तो ठीक है, लौटते हैं इस प्रॉपर्टी पे। ये प्रॉपर्टी कहता है कि अगर कोई Square नंबर होगा तो उसे आठ से भी कटना पड़ेगा और उसे सोलह से भी कटना पड़ेगा, ठीक है। देखिए, जब आप आठ को ब्रेक करते हैं तो क्या मिलता है, two into two into two, यानी कोई नंबर आठ से कट रहा है, इसका मतलब क्या है, उसके अंदर तीन दो मिलेंगे, यस और नो। अगर कोई नंबर आठ से कट रहा है तो उसके अंदर क्या मिलेंगे, तीन दो मिलेंगे, क्योंकि कोई नंबर कटता ही कब है, अगर आठ से कट रहा है तो ये नंबर इससे भी कटेगा।
यस और नो? ये भी तो आठ ही है, ये भी तो आठ ही है, समझे इस बात को? हाँ, तो कोई नंबर आठ से कट रहा है तो उसमें हमें क्या मिलेगा? तीन दो मिलेगा। अच्छा, अगर कोई नंबर सोलह से भी कटेगा तो क्या होगा? सोलह को जब ब्रेक करते हैं तो क्या मिलता है? Two into two into two into two, यानी चार दो मिलता है। क्या मिलता है? और आपको ज्ञात है कि अगर कोई Square नंबर है तो जो टू की पावर है उसको क्या होना पड़ेगा? इवन होना पड़ेगा। यहाँ देखें, यहाँ टू की पावर क्या है? थ्री है, ठीक है। यानी अगर कोई Square नंबर है और अगर वो आठ से कट रहा है तो उसे मस्ट सोलह से भी कटना पड़ेगा, तभी वो Square नंबर रहा होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, हम Square नंबर नहीं बता सकते डायरेक्टली देखकर, बाय प्रोसेस सॉल्व करेंगे तो बता पाएंगे, ठीक है। चलिए ये बात ध्यान रखिएगा ऑलवेज, ना Square ना क्यूब, दोनों में से कोई नहीं। अब मेरे मन में सर एक बात आ गई कि ठीक है, आपने कहा कि अगर कोई Square नंबर होगा तो वो आठ से भी कटेगा और सोलह से भी कटेगा। लॉजिक आपने दिया कि आठ के अंदर तीन दो होते हैं, ठीक है, और कोई नंबर सोलह से कट रहा है, इसका मतलब दो की पावर चार, यानी चार दो मिलेंगे। और हाँ, पावर क्या होनी चाहिए? इवन होनी चाहिए Square नंबर होने के लिए, ठीक है। जो भी प्राइम फैक्टर होगा उसकी पावर क्या होनी चाहिए? इवन होनी चाहिए, इसीलिए आठ के साथ साथ सोलह भी कटना चाहिए। लॉजिक तो समझ में हमें आ गया, लेकिन समस्या ये है कि कोई नंबर दिया गया है, कोई नंबर दिया गया है, हमें कैसे पता कि ये आठ से कटेगा या सोलह से कटेगा? अगर कोई बड़ा नंबर आ गया फिर तो हम भाग देते ही रह जाएंगे, भाग देते रह जाएंगे और कटेगा ही नहीं हमसे, अंत में चलेगा पता कि नहीं कट रहा था। तो एग्जाम में तो इतना समय हमारे पास होगा नहीं, तो उसका क्या उपाय है? देखिए, वैसे तो ये सारी थ्योरी, नंबर्स क्या होते हैं और कौन किससे कटता है, इसकी बात हम करने वाले हैं रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी में, आगे आने वाला चैप्टर है हमारा, ठीक है। तो वहां तो विस्तार पूर्वक बताएंगे कि क्या है, कैसे है, नंबर्स क्या होता है, कौन किससे कटता है। और अगर आपको पता करना है कि पीछे आपने कहां पढ़ा था, तो क्लास फिफ्थ की MATHS की बुक में ये दिया होता है, ठीक है। किसी क्लास में फिफ्थ में है, किसी में सिक्स में और किसी में सेवेंथ में है, तो डिपेंड करता है। गवर्नमेंट स्कूल में है तो आपको सिक्स सेवन्थ में पढ़ने को मिलेगा ये, सिक्स सेवन्थ में भी हो सकता है एट में आ जाए, नहीं सेवन्थ में वैसे तो मैंने देखा है, बाकी प्राइवेट स्कूल की बुक में फिफ्थ क्लास में ही है ये रूल सब। तो ऐसा नहीं कि कुछ नया रूल बताऊंगा, मैक्सिमम बच्चों ने पीछे पढ़ के आए होंगे और जो थोड़े वीक हैं, जो उन्होंने नहीं पढ़ा है उनको हम बता देंगे। तो चिंता मत कीजिए, जब आएगा तो पूरा विस्तार से बताएंगे। अभी कुछ टेक्निक बता रहा हूं, जरा याद रखिएगा। क्या टेक्निक है जरा देखिए। <clears throat> कोई नंबर है, कितना भी बड़ा नंबर हो उससे कोई मतलब नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं है। समझिए, दो से कटने का नियम सिखा रहा हूं, दो से कटने का नियम। कटने का मतलब है डिविजिबल होना, डिवाइड होना। क्या होना? जब मैं बात करता हूं कटने का, इसका मतलब है कि वो डिविजिबल है नंबर। अब अगर मुझे चेक करना है कि ये नंबर दो से कटेगा या नहीं कटेगा, एक तरीका तो क्या है कि मैं इस पूरे में दो से भाग दे दूं और काटना शुरू करूं वन बाय वन, कट गया तो मतलब कट गया। इतना बाबू हमारे पास समय नहीं होता और ये सब सीखने हम यहाँ नहीं आए हैं, ये भाग हम पीछे सीख चुके हैं। क्या करना है जरा वो देखिए, लॉजिक समझिए। अगर आपको दो से कोई नंबर काटना है और आप देखिए आंसर नहीं बता पाएंगे क्या आएगा काट के, ये बात याद रखिएगा, आंसर हम नहीं बताएंगे, उस पर तो हमें काटना पड़ेगा, उसके लिए तो हमें काटना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन लॉजिकली हम कुछ टेक्निक में से देख के बता देंगे कि इसका आंसर क्या आएगा। जब तक हम करेंगे नहीं आंसर नहीं आएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आंसर आएगा ही नहीं, इसका मतलब जैसे ही आप काट दोगे ना तो आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक। तो दो से कटने का नियम है, अगर अंत की जो संख्या है वो अगर इवन है, क्या है? इवन है। अच्छा सर इवन नंबर क्या होता है जरा क्लियर कर दूं, बहुत लोगों को नहीं पता होगा और मैक्सिमम लोगों को पता ही होगा। एक नंबर होता है इवन, एक होता है ऑड। इवन को बोलते हैं क्या? जो दो से कट जाए, सम संख्या। क्या बोलते हैं? सम संख्या। अगर किसी को नहीं पता तो लिख लो, आगे पूरा विस्तार पर बताएंगे सब चीजें, ठीक है। और इसे बोलते हैं विषम संख्या। जो दो से कट जाए, जो दो से कट जाए उसे क्या बोलते हैं? इवन नंबर। ये दो चार छह आठ दस बारह से लेके ना जाते हैं इन्फिनाइट तक। क्या इन्फिनाइट तक मतलब अनंत संख्याएं। क्या है? ऑड नंबर जो दो से ना कटे, एक तीन पांच सात नौ। आप नोटिस करो ये सारे दो से कट रहे, देखो दो से कट रहा है, देखो दो से कट रहा है, देखो दो से कट रहा है, लेकिन ये इसमें से कोई भी नंबर दो से नहीं कट रहा। तो अगर कोई नंबर दो से कटेगा तो वो इवन नंबर, और वो नहीं कटेगा तो वो ऑड नंबर। ये इवन ऑड की कहानी है, ये इवन ऑड की कहानी है, ठीक है। अभी इसकी जरूरत पड़ेगी नंबर की, इसलिए बता दिया आपको, क्लियर। तो अगर हम चाहते हैं कि कोई नंबर दो से कट रहा है नहीं कट रहा, बिना काटे पता कर लें, तो अगर उसकी अंत की संख्या इवन है तो क्या है दो से कटेगा। अच्छा, मेरे मन में एक विचार आया कि क्या मैं आपसे पूछ के चेक कर लूं, क्या आपको इवन ऑड की समझ है? छह इवन नंबर है, ऑड नंबर है?
बारह इवन है, ऑड है। देखो ना, अगर अंत में दो चार छह आठ, तो ये क्या है? इवन है। ये क्या है? कोई भी जब नंबर लिखोगे ना, कोई भी जब नंबर लिखोगे तो देखो अंत में क्या है, या तो आठ आ रहा है। कितना भी बड़ा नंबर हो, कितना भी बड़ा नंबर हो, अंत में क्या आएगा? दो चार छह आठ, यही तो इवन है। अगर अंत में दो चार छह आठ दिख रहा है तो मतलब वो इवन है। क्या है वो? इवन, शॉर्टकट है। और इसको अगर मैं बदल के बोलूं तो किसी भी नंबर की अगर अंतिम संख्या दो से कट रही है तो पूरा नंबर क्या होगा? दो से कटेगा। तो क्या होगा? पूरा दो से कटेगा। या तो ये बोल दो कि अगर अंत में संख्या क्या है, इवन है तो दो से कटेगा, इवन मतलब सम संख्या दो से कटेगा। या ये बोल दो कि अगर अंत की संख्या दो से कट रही है तो मतलब नंबर दो से कटेगा। क्लियर है? चलिए, चार से कटने का क्या नियम है, ये मैं आपको ना दो का मल्टी, दो के ना सारे मल्टीपल बता रहा हूं, ठीक है। और भी नियम होते हैं जिसको हम यहाँ नहीं पढ़ेंगे, जरूरत नहीं है हमको, ठीक। आगे आने वाले चैप्टर्स में रूल ऑफ डिविजिबिलिटी में वहां पढ़ेंगे, वहां मैं आपको याद दिलाऊंगा कि ये बात मैंने पीछे बताई थी, तब तक शायद अगर याद रख पाओ तो रख लेना। चलिए, चार से कटने का नियम क्या है? अगर अंत की दो संख्याएं चार से कट रही हैं तब वो नंबर चार से कटेगा। देखो ना, छह चौक चौबीस कट रहा है तो ये पूरा नंबर चार से कटेगा, ये पूरा नंबर। आठ से कटने का नियम है, अगर अंत की तीन संख्या, अगर अंत की तीन संख्याएं आठ से कट रही हैं तो पूरा नंबर क्या होगा, वो आठ से कटेंगी। सोलह से कटने का नियम है, अगर अंत की चार संख्याएं सोलह से कट रही हैं तो क्या होगा, वो नंबर सोलह से कटेगा। क्लियर है? तो क्या चला पता? आगे बत्तीस से भी क्या होता है, बत्तीस से कटने का नियम क्या है, अंत की पांच संख्या कटे, ठीक है, फिर आगे चलता रहता है फर्दर ऐसे, वो बात की बात है। यहां तक याद रखिए, यहीं तक हमको काम पड़ेगा। दो से कटने के लिए अगर किसी नंबर का लास्ट का डिजिट दो से कट रहा है मतलब वो कटेगा। चार से कटने का नियम, किसी नंबर के लास्ट के दो डिजिट कट रहे हैं तो कटेगा। आठ से कटने का नियम, अगर अंत की तीन संख्याएं आठ से कट रही हैं तो कटेगा। और सोलह से कटने का नियम, अगर अंत की चार संख्याएं सोलह से कट रही हैं तो कटेगा। बाकी सर हम कैसे काटेंगे? अरे भाई भाग देंगे। आठ का पहाड़ा आता है, सोलह का पहाड़ा आता है। अब अगर आपने पहाड़ा याद नहीं किया है तो बेटा कभी आपका सिलेक्शन ही नहीं होगा। ये मैं कहना नहीं चाहता कि पहाड़ा याद नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन मेरा मानना ये है कि जिसको गुना भाग काटना जोड़ना घटाना नहीं आएगा वो क्या आंसर निकालेगा जी, ठीक है।
चलिए, तो नियम समझ गए। तो क्या है दो से कटेगा? हाँ कटेगा। क्या है चार से कटेगा? हाँ कटेगा, चार से कटेगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ेंगे विस्तार पूर्वक। चलिए एक बात और समझिएगा, अगर कोई ऑड Square नंबर है, क्या है? ऑड Square नंबर है, पता ना, देखो तीन का Square क्या नौ, ये क्या है Square नंबर, लेकिन क्या है ऑड है, ठीक है। पांच का Square क्या पच्चीस, ये क्या है ऑड नंबर है। पच्चीस का Square क्या छह सौ पच्चीस, तो ये क्या है ऑड Square नंबर है, क्या है ऑड Square नंबर है। ऑड Square नंबर में आप अगर आठ से भाग दोगे ना तो ऑलवेज आपको रिमाइंडर एक मिलेगा। क्या मिलेगा? रिमाइंडर एक मिलेगा। आठ से अगर ऑड Square नंबर में भाग दो क्या मिलेगा? एक मिलेगा। आप चेक भी कर लो, देखो ना आठ से भाग दिया एक बचा, आठ से भाग दिया आठ से चौबीस एक बचा, यहां से भाग दो, ठीक है, तो हर केस में क्या बचेगा? एक बचेगा। क्लियर? तो याद रखना अगर ऑड Square नंबर है तो आठ से कटने के बाद क्या देगा? एक देगा। यानी यहां से बात क्लैरिटी बनी कि अगर एक नंबर Square नंबर है, अगर एक नंबर क्या है Square नंबर है, अगर वो इवन होगा, अगर वो इवन Square नंबर रहा होगा तो उसको आठ से भी कटना पड़ेगा और सोलह से भी कटना पड़ेगा। लेकिन अगर वो ऑड रहा तो वो आठ से कटने के बाद डेफिनेटली एक देगा। आठ से कटने के बाद डेफिनेटली एक देगा। डेफिनेटली का मतलब है निश्चित, पक्का पक्का। तो मेरी थोड़े से ना शब्दों को ही पकड़ो जो थोड़े से हिंदी मीडियम के एकदम बिल्कुल ही, अगर मैं कोई ऐसा वर्ड बोलता हूं जो आपके ऊपर से उड़ जाता है, ठीक है, तो मुझसे पूछ लिया कीजिए। हालांकि इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन मेरे आपके बीच में जितना अच्छा कन्वर्सेशन होगा आप उतने अच्छे से पकड़ पाएंगे। तो क्या ऑनलाइन में ये बात समझे, किसी को समस्या है इसमें? चलिए समस्या नहीं है और है तो बताइए। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन पे। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक परफेक्ट Square नंबर है। निम्नलिखित में से इनमें से कौन सा एक परफेक्ट Square नंबर है। अब कुछ चीजें जरा याद कीजिए आप लोग, कुछ चीजें याद कीजिए। क्या सिखाया था कि परफेक्ट Square नंबर का डिजिट सम क्या होता है, वन फोर सेवन नाइन, यही ना होता है, यस और नो। एक तो ये सिखाया था। और Square नंबर के अंत में क्या हो सकता है बताया था ना, दो तीन सात आठ नहीं होता, दो तीन, उसका जो यूपीडी क्या है दो तीन सात आठ नहीं होता, ठीक है।
क्लियर? कोई दिक्कत? चलिए अब देखिए, अगर मैं पहले ऑप्शन को देखूं one seven eight seven eight four, इसको मैं ठीक से देखूं तो क्या दिख रहा है आपको? क्या बताइए, ये सही है गलत है? ये सही है या गलत है? बताओ बाबू, बोलिए जल्दी बोलिए, बहुत समय ले रहे हैं। देखिए सही आंसर आ गया, इतना समय लगा रहे हैं आप लोग। चलिए बाकी लोग बताइए, देखिए सुनिए, इधर देखिए, इधर देखिए, इधर देखिए, छोड़ दीजिए। अब कैसे पता लगाएंगे? सबसे पहला तरीका क्या बताया था आपको? यूपीडी, फिर टीपीडी, फिर डिजिट सम, और अभी हमने सीखा आठ और सोलह से कटने का नियम। तो वन बाय वन अप्लाई कीजिए। सबसे पहले इस पर यूपीडी अप्लाई कीजिए। यूपीडी से कौन बाहर होगा? देखिए क्या चार हो सकता है, क्या पांच हो सकता है? चार, हम्म, क्यों? Square नंबर के अंदर पांच तो हो ही सकता है। कैसी बातें कर रहे हो बाबू आप, बिल्कुल भी रिवीजन नहीं करे इसका मतलब। तो चार तो हो ही सकता है, पांच हो ही सकता है, चार हो सकता है और चार हो सकता है। मतलब यूपीडी तो फिर, यूपीडी तो फिर आपको सिखाया था टीपीडी। क्या सिखाया था? टीपीडी। सभी के केस में क्या था? इवन नंबर था, एक्सेप्ट छह के केस में। छह के केस में क्या था? ऑड था, बाकी सब केस में था इवन था। यस और नो, यही ना बात हुई थी। आइए टीपीडी, ये चार है तो ये इवन हो सकता है, ये पांच है गलत हो गया। ये किससे गलत हो गया? बाय टीपीडी से। क्यों टीपीडी से? टीपीडी कहता है कि अगर पांच होगा तो यहाँ पे दो होना पड़ेगा। क्या होना पड़ेगा? दो होना पड़ेगा। Square में बताया था ऑलवेज क्या होता है, पांच के पीछे दो छुपा होता है, है ना। टीपीडी पे जगह दो होना चाहिए। चलिए तो यहाँ भी टीपीडी क्या है, हो सकता है इवन नंबर है, और यहाँ भी हो सकता है। तो एक ही ऑप्शन देखो, यूपीडी से कोई बाहर नहीं निकला, टीपीडी से हमने एक बाहर निकाला। क्या क्या टीपीडी से हमने एक बाहर निकाल लिया। चलिए डिजिट सम लगाइए जरा, डिजिट सम लगा के बाहर निकालिए। कितने लोग बाहर निकले डिजिट सम से? जल्दी जल्दी। डिजिट सम में लिख दिया, क्या हो सकता है? आइए डिजिट सम लगाइए, देखिए जरा, देखिए आठ एक नौ खत्म, सात सात चौदह चार अठारह खत्म, ऐसा कितना आया? डीएस कितना आया? डीएस आया आठ, यस और नो? पर आपको पता ये नहीं हो सकता। दो तीन सात आठ, डीएस नहीं हो सकता। क्या होना चाहिए? एक चार सात नौ, एक चार सात नौ। तो ये बाहर हो गया। अब बच गए दो, ठीक है? यहाँ लगाइए। चलिए देखिए, सात और दोनों खत्म, ठीक है? आठ और सात पंद्रह पंद्रह मतलब पंद्रह मतलब छ छ और आठ चौदह चौदह मतलब पाँच, और पाँच और चार नौ नौ तो हो ही सकता है, नौ तो हो ही सकता है। चलिए तो ये टिक मार दें क्या? नहीं नहीं, ये टिक नहीं मार सकते हम, ये टिक नहीं मार सकते। इधर आइए, देखिए सात और दो नौ खत्म, ठीक है? आठ सात पंद्रह पंद्रह मतलब छह, आठ छह चौदह चौदह मतलब पाँच, और पाँच और नौ, देखिए डीएस भी फेल हो गया। डीएस भी क्या हो गया? तो अभी तक हमारा यूपीडी फेल हो गया। यूपीडी ने हमारी कोई मदद नहीं की। टीपीडी ने हमारी थोड़ी मदद कर दी। क्या कर दी? एक ऑप्शन को बाहर निकालने में इसने हेल्प किया, थोड़ी मदद की इसने, ठीक है। डिजिट्स हमने क्या किया? डिजिट्स हमने भी थोड़ी मदद की, एक को बाहर निकाल दिया। अभी भी हम कंफ्यूजन में हैं, अभी भी हम कंफ्यूजन में हैं कि क्या करें। तो कुछ नहीं, चौथा हथियार निकालेंगे। देखो ना, पहला हथियार फेल तो दूसरा लगाया, दूसरा फेल तो तीसरा लगाया, अब तीसरा फेल तो चौथा हथियार लगाएँगे। अब इसको देखिए, आठ से डिविजिबल है कि नहीं, अंत के तीन अंक चेक करेंगे, यस और नो। अब ध्यान से देखें तो कैसे, आपको पता है आठ नहीं बहत्तर है ना, बहत्तर, अठहत्तर में से बहत्तर निकला कितना, छह बचेगा, छह और चार चौसठ, आठ चौसठ, आठ से तो कट रहा है, आठ से तो कट रहा है। अब चेक करेंगे क्या सोलह से भी कट रहा है, तो चार अंक चेक करना पड़ेगा सोलह के लिए, यस और नो। सोलह पच्चीस अस्सी खत्म, बचेगा सात, अठहत्तर, सोलह चौक चौसठ, सोलह चौक चौसठ, तो कितना बचा, आठ और छह चौदह, आठ और छह चौदह, और क्या आ गया चार, सोलह नहीं तो चौवालीस, सोलह से भी कट रहा है, क्या सोलह से कट रहा है, टिक मार दे इसको, टिक मार दे, नहीं देखो, देखो कह रहा है, हाँ मैंने क्या बताया कि Square नंबर है, ये पता करने का कोई तरीका है ही नहीं। बेटा ठीक से बैठ, सीधा बैठ, सो मत, ठीक है, लेट के मत बैठो कुर्सी पे, प्रॉपर ठीक से बैठो। तो ये हो सकता है, अब इसको साइड में रखने, टिक नहीं मार सकते, क्या करेंगे, साइड में डाउट रखने। इस पे आइए, देखो ये भी कट रहा है क्योंकि तीन अंक सेम है तो आठ से कटेगा, बार बार नहीं काटेंगे, तीनों अंक क्या है इसके सेम है तो आठ से कटेगा, इतना कॉमन सेंस अप्लाई कीजिए। चलिए सोलह से काटना है इसको, देखिए सोलह चौक चौसठ होगा, ऐसा और नो, कितना बचेगा, ए, सात और छह तेरह, एक सौ अड़तीस आएगा, सोलह एक सौ अट्ठाईस, नहीं कटेगा सोलह से, नहीं कटेगा ये। ये आठ से तो कट रहा है लेकिन सोलह से नहीं कट रहा है, तो फिर जब नहीं कट रहा तो गलत हो गया, यही बचेगा मेरा आंसर, यही बचेगा मेरा आंसर। मैं आपको बार बार सिखा चुका हूँ, Square नंबर है ये पता करने का कोई तरीका नहीं है, ये बात मेरी समझे आप, यस और नो? बहुत बढ़िया, आप लोग का ठीक है, आया आंसर यहाँ पे आप लोग का, चिंता मत कीजिए, ऑनलाइन वालों सब ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या क्लियर है? तो चार हथियार हैं आपके पास। अच्छा बाबू, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ये आपको याद रखना पड़ेगा। अगर आप ये याद ही नहीं रख पा रहे, बहुत लोग क्या करते हैं डिजिट सम और यूपीडी याद नहीं रखते हैं, तो उनसे काम नहीं बनेगा, आपको याद रखना पड़ेगा। तो Square नंबर का अगर कोई नंबर Square नंबर है, कोई नंबर Square नंबर है तो उसका यूपीडी क्या हो सकता है? एक चार सात नौ, एक चार सात नौ। लेकिन मैं ये नहीं कहना चाहता, एक होता है वाइस वर्सा, सीधा भी सही और उल्टा भी सही। ध्यान सुनना, बिल्कुल ध्यान से सुनना। अगर वो Square नंबर है तो वन फोर सेवन नाइन होगा, वन फोर सेवन नाइन होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर किसी का डिजिट सम, अगर किसी का कोई Square नंबर है, अगर उसका डिजिट सम वन फोर सेवन नाइन है, वन फोर सेवन नाइन है, अगर कोई Square नंबर होगा तो उसको होना ही पड़ेगा वन फोर सेवन नाइन, यस और नो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कोई नंबर है, कोई नंबर है, कोई नंबर है और अगर उसका one four seven nine digit sum आ रहा है तो वो Square नंबर होगा, ये कोई जरूरी नहीं है। अगर Square नंबर है तब तो वन फोर सेवन नाइन होगा, लेकिन अगर किसी नंबर का one four seven nine digit sum आ रहा है तब वो Square नंबर नहीं होगा। एग्जाम्पल देख लो, बहत्तर, डिजिट सम कितना है? नौ। क्या ये Square नंबर है? क्या ये है? है? अरे बेवकूफ, किसका Square है जी? बहत्तर किसका Square है बोलो? इतनी बेवकूफी, मतलब नींद में उठते उठ के बच्चा अगर बोल रहा ना कि बहत्तर है तो भी गुनाह है उसका। इतनी बार Square क्यूब याद करवाने के बाद भी अगर आप ये कहो, देखिए तेरह डीएस कितना आ रहा है?
तो मैं क्या कह दूँ, ये Square नंबर है, Square नंबर है, बोलो। तो मेरी बात समझना, अगर वो Square नंबर है बाबू, अगर वो Square नंबर है तो डिजिट सम क्या हो सकता है, एक चार सात नौ। लेकिन ये उल्टा सही नहीं है, अगर किसी नंबर का डिजिट सम एक चार सात नौ है, इसका मतलब ये नहीं कि वो Square नंबर हो जाएगा। मेरी बात समझे, मेरी बात समझे। एक सिंपल, अगर कोई Square नंबर है तो उसका डिजिट सम एक चार सात नौ होना फिक्स है। लेकिन अगर कोई ऐसा ही नंबर है उसका डिजिट सम एक चार सात नौ है, कोई नंबर दिया, अब बोल रहा है डिजिट सम क्या है, एक चार सात नौ है, तो हम ये नहीं कह पाएँगे कि वो Square नंबर है, क्योंकि है कहने का तो कोई तरीका हमारे पास है ही नहीं। ठीक, आइए ग्यारह नंबर देखते हैं। ग्यारह नंबर कह रहा है कि one four two one star nine, ये नंबर है, कह रहा है स्टार की जगह पे क्या आएगा, स्टार की जगह पे क्या आएगा अगर ये नंबर Square नंबर है। क्या कह रहा है, अगर ये नंबर क्या है, Square नंबर, यानी कह तो दिया कि ये Square है, ये बात तो सबको सहमत है कि ये Square है, हाँ कि ना? डाउट है किसी को? नहीं ना। अब देखिए नौ तो हो ही सकता है, एक चार सात नौ, इकाई का अंक क्या हो सकता है, यूपीडी एक चार सात नौ तो हो ही सकता है, एक चार सात नौ तो हो ही सकता है। तो कहता है नौ होगा तो यहाँ क्या होना पड़ेगा इसको, इवन, क्या होना पड़ेगा, इवन। तो देखो एक ऑप्शन मेरा बाहर आ गया, पाँच गलत हो गया, क्या हो गया, पाँच गलत हो गया, क्योंकि नौ है तो इवन होना पड़ेगा। चलिए टीपीडी तो है ही नहीं, देखो यूपीडी ने हमारी हेल्प कर दी, यूपीडी ने हमारी हेल्प कर दी, टीपीडी ससुरा यहाँ पे है ही नहीं तो क्या ही हेल्प करेगा, टीपीडी यहाँ पर है ही नहीं तो क्या हेल्प करेगा। अब बात करेंगे किसकी, डीएस की, डिजिट सम की। आइए निकाल लेते हैं। देखिए ये तो नौ खत्म, चार दो छह और दो आठ, आठ प्लस स्टार, यही ना निकलेगा डिजिट सम, यस और नो। आठ तो जोड़ के आया, अब प्लस स्टार, स्टार की वैल्यू भी हमारे पास है नहीं, बराबर व्हाट। अब हमें क्या पता है, एक हो सकता है, चार हो सकता है, सात हो सकता है और नौ हो सकता है, यस और नो। मैं ऑप्शन पुट करूँगा, अगर आठ यहाँ मैं पुट करता हूं दो, यहाँ पुट करता हूं दो, तो आठ और दो दस, दस का मतलब एक हो सकता है। तो आगे बढ़ जाएँगे, करेंगे छोड़ के आगे बढ़ जाएँगे। आठ और आठ सोलह, सोलह मतलब सात, सोलह मतलब सात, सात भी क्या हो सकता है, हो सकता है डेट सम। चलिए आगे बढ़ना पड़ेगा फिर तो हमें। छह पे आइए, आठ और छह चौदह, चौदह मतलब पांच, डिजिट सम पांच नहीं होगा, डिजिट सम पांच नहीं होगा, तो मेरा छह वाला भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब मेरे पे दो डाउट है, मेरे पास दो डाउट है, एक है दो और एक है आठ, यस और नो। अब सब फेल हो गया, यूपीडी फेल, टीपीडी फेल। अब देखो अगर मैं इस नंबर के अंदर पहले दो रखता तो नंबर ये बनता, यस और नो। अगर मैं आठ रखता तो यही ना बनता नंबर। अब चेक कर लेते हैं, देखो ना ये ऑड नंबर है, देख रहा है, तो आठ से कटने पे क्या देना चाहिए, एक देना चाहिए, यस और नो। और ये देखो सोलह आठ एक अट्ठाईस, एक दे रहा है, डीएस क्या दे रहा है, एक दे रहा है, और यही कहा गया था, यही कहा गया था, यस और नो। और देखो ये आठ से कटने पर एक नहीं देगा, देगा, देगा आठ से कटने पे एक, देखो ना कैसे, ए दो देगा जी, पीठ फाड़ देना तुम्हारा। आठ दूना सोलह, कितना बचा, दो बचा, तो ये कितना आया उनतीस, उनतीस में भाग देंगे तो क्या बचेगा, आठ या चौबीस, पांच बचेगा, कितना बचेगा पांच। तो ये क्या दे रहा है हमें, रिमाइंडर क्या दे रहा है, ये क्या बचेगा, रिमाइंडर बचेगा ना जी, यहाँ रिमाइंडर क्या बचेगा पांच, तो ये गलत हो गया, ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो जो बच गया वो सही, जो बच गया वो सही, यानी फर्स्ट वाला आपका टू रहा होगा उसकी जगह पे, एट गलत हो गया आपका, समझे, यस और नो। अब देखो फास्ट करना आपके हाथ में है, यस और नो, फास्ट करना आपके हाथ में है। मैं यही रख के चेक करता, देखो मैं इतना नहीं करता, मैं मेंटली चेक करता, अच्छा नौ है तो यहां आना चाहिए क्या, इवन, तो डी बाहर, क्लियर, डी बाहर, यस और नो। अब मैं देखता कि चार पांच सात आठ, आठ प्लस स्टार, आठ प्लस स्टार, आठ दो दस, एक हो सकता है, आगे बढ़ जाओ। आठ आठ सोलह, सात हो सकता है, आगे बढ़ जाओ। आठ चौदह ये नहीं होगा, यानी सी निकल जाएगा बाहर, ठीक है। अब बच गया दो, अब बच गया दो, अगर मैं रखूंगा दो तो क्या बचेगा, एक सौ उनतीस, कट कर एक देगा, कट कर एक देगा आठ से, क्योंकि पहाड़ा पता है मेरे को, पहाड़ा पता है। रखो आठ, रखो क्या रखो, आठ रखो, काटो, आठ दूनी सोलह, चौंतीस नहीं देगा, यानी क्या होगा, मैं आपका फर्स्ट वाला आंसर सही होगा। तो जरूरी नहीं कि आप लिखकर बनाइए, बहुत लोग को ना ऐसा लगता है कि मैं लिख रहा हूं तो इतना लंबा प्रोसेस है, नहीं, एग्जाम में ये अप्रोच फॉलो नहीं होता, एग्जाम में मेंटली होता है। मेंटली कैसे होगा, जब आप ढेर सारी प्रैक्टिस करेंगे, जब आप ढेर सारी प्रैक्टिस करेंगे। क्लियर है?
चलिए, तो स्टेप आपको मिनिमम करना है भाई, मुझे तो दिखाना पड़ता ना आपको, तो मैं तो स्टेप लिखूंगा, बट कोशिश कीजिए स्टेप को कम से कम कीजिए। एक बार प्रैक्टिस करने के बाद कोशिश कीजिए जहां कम से कम पेन चले वहां कम से कम पेन चलाइए। आइए आगे बढ़ते हैं, किसी को यहां तक में दिक्कत नहीं ना? चलिए अब कह रहा है एन अंकों के किसी संख्या के वर्ग में अंकों की संख्या या तो टू एन होगी या टू एन माइनस वन होगी। मेरी बात सुन लो बाबू, कुछ नहीं कह रहा है, कह रहा है अगर किसी नंबर का Square करोगे, किसी नंबर का Square करोगे, वही किसी नंबर में आ गया एन, एन क्या है? संख्या। अगर किसी नंबर का Square करोगे तो उसका जो आंसर आएगा, जितने अंक का भी Square कर रहे हो, जितने अंक का भी Square कर रहे हो, या तो उससे दुगना अंक आएगा या दुगने से एक कम अंक आएगा। इस बात को समझने का प्रयास कीजिए। जैसे देखिए चार का Square कर रहे हैं तो क्या आ रहा है? सोलह, दो अंक में आ रहा है। हाँ क्या एक अंक में, हाँ कितने में रहा है? दो में। सोलह का Square कितना आ रहा है? दो सौ छप्पन। हाँ दो अंक में, आ कितने में रहा है? तीन अंक में। पच्चीस का Square क्या आएगा? छह सौ पच्चीस। आप बस ध्यान देना, छत्तीस का Square क्या है? बारह सौ छियानवे। आप नोटिस करो कि अगर संख्या जिसका Square करना है वो एक अंक में है तो आंसर या तो दो अंक में आएगा या तो एक अंक में आएगा। क्लियर? अगर मान लो दो अंक की संख्या का Square कर रहे हैं तो आंसर या तो चार अंक में या तो तीन अंक में है। दस अंक की संख्या का Square कर रहे हैं, आंसर या तो बीस अंक में या तो उन्नीस अंक में। पचास अंक की संख्या का Square कर रहे हैं, या तो आंसर सौ अंक में या तो निन्यानवे अंक में। ये बात समझे? इसको लॉजिकली अगर आपको समझना हो तो इसको ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है बाबू, समझिए, एक अंक की छोटी संख्या क्या? एक अंक की सबसे छोटी संख्या क्या? एक। बस इस छोटी क्या होगी? इसका Square करोगे तो क्या आ रहा है? एक आ रहा है। एक अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या? नौ। एक अंक की सबसे बड़ी संख्या नौ, क्योंकि जैसे ही दस आएगा, अब तो ये दो अंक हो गया, क्या हो गया? दो अंक हो गया। तो एक अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या? नौ। एक अंक की सबसे छोटी संख्या एक। नौ का Square करो इक्यासी।
आप देख रहे हो एक अंक की सबसे छोटी संख्या भी निकाल ली मैंने और सबसे बड़ी संख्या भी निकाल ली, तो सबसे बड़ी संख्या में क्या है, दो अंक में है, छोटी क्या है, एक अंक में है। तो इसी के बाकी जो सारे ना इसी के बीच में आएंगे, आएंगे, ठीक है, मतलब दुगने या तो दुगना होगा, दुगने से एक कम होगा। अब देखो दो अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, दस। दो अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, दस, और बड़ी संख्या निन्यानवे, निन्यानवे या ना बाबू, दो अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या, निन्यानवे, क्योंकि जैसे ही सौ पे आ गया तो तीन अंक हो गया, क्या हो गया। अब आपको पता ही है दस का Square क्या है, सौ, और निन्यानवे का Square क्या है, nine eight zero one, yes और नो। अब देखो ना, दो अंक की जो छोटी संख्या है, या तो आंसर क्या है तीन अंक में आ रहा है या तो चार अंक में आ रहा है, ठीक है, और किसी अंक में आंसर नहीं आ रहा है। तो लॉजिक यही रहा इसका कि किसी भी नंबर का Square करोगे तो उसका जो आंसर है या तो उससे दुगने अंक में आएगा या इस आठ नंबर प्रॉपर्टी में कहता है एन अंकों की संख्या, एन अंक मत ये दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकता है, चार भी, चौसठ भी, अट्ठाईस भी, यही तो है एन, दो अंक है, तो आंसर कितने में होगा, चार या तीन में। ये तीन अंक है, आंसर कितने में होगा, छह अंक में या पांच अंक में। बात समझ गए, बात समझ गए यस और नो? बस समझ गए तो ठीक है, आगे बढ़ते। अगला क्वेश्चन। अच्छा एक बात और, जैसे ही आपने Square सीखा कि भाई एक अंक की संख्या है, Square करेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह, यस और नो, यस और नो। याद रखना ये जब Square हटता है ना और बराबर के उस तरफ जाएगा तो ये Square Root देता है, क्या देता है, Square Root देता है। Square तो पहले से है, रूट लग गया तो क्या बोलेंगे, Square Root बोलेंगे। अगर Square Root के अंदर दो अंक है तो बाहर आएगा एक अंक, क्या आएगा, आधा होता है, क्या होता है, आधा होता है, ठीक है। अगर Square Root के अंदर दस अंक हैं तो बाहर पांच अंक, अगर Square Root के अंदर बीस अंक हैं तो बाहर दस अंक, चौदह है तो सात, अठारह है तो नौ। अगर Square Root के अंदर अट्ठाईस अंक तो बताओ कितना होगा बाहर, बोलो कितना होगा, बोलते क्यों नहीं हो, चौदह, आधा करो, इतना क्या सोच रहे हो आप, बोल क्यों नहीं रहे, आप बोल क्यों नहीं रहे, हाँ तो फिर पूछ क्यों नहीं रहे? अगर आपको कंफ्यूजन है तो पूछ क्यों नहीं रहे?
बेवकूफ की तरह मत बैठो यहाँ पे। मैं हर चीज बताने के लिए खड़ा हूं यहाँ पर। आप मुझसे ये पूछ दोगे बेटा कि टू प्लस टू कैसे हुआ, तो मैं ये बता दूंगा आपको एक बार के लिए, वन टाइम बताऊंगा लेकिन बताऊंगा जरूर। तो मूर्ख ना बनो। और कहां ध्यान है आपका? एकदम क्लियर बता रहा हूं, उसमें क्या कंफ्यूजन हो गया आपको? मैंने कहा कि Square Root के अंदर, Square Root के अंदर दो अंक तो बाहर एक अंक, Square Root के अंदर छह अंक तो बाहर तीन अंक। आधा करना है, उसका क्या करना है? आधा करना है। Square Root में बीस अंक तो बाहर दस अंक, Square Root में अट्ठाईस अंक तो बाहर चौदह। यही तो बोल रहा हूं। अब करो कंफ्यूजन है, यानी आप बात को सुन नहीं रहे हो। चलिए, लेकिन सर ये बात तो ठीक है, मेरे मन में एक डाउट आ गया। क्या आया किसी के मन में ऑनलाइन डाउट? हम्म, देखो बच्चे ने पूछ लिया कि सर ठीक है, आप ये कह तो रहे हो कि अंदर छह, अंदर, अंदर कितना अंक, मान लो अंदर क्या है एक दो तीन चार पांच छह अंक है, तो बाहर कह रहे हो सर आंसर कितना में आएगा, तीन अंक में आएगा। लेकिन अगर अंदर पांच अंक, तब, तब पांच का आधा कैसे करोगे? ढाई तो लिख नहीं पाओगे आप, क्योंकि ऐसा आंसर आता नहीं है। Square Root करने के बाद पूरा पूरा नंबर निकलता है, यस और नो। चौसठ का करोगे Square Root तो क्या निकलेगा, आठ निकलेगा। आप थोड़ी कहोगे क्या आर को आधा, आधा करते हैं, नहीं कर पाओगे। देखो ना 625 का Square, अरे भाई करोगे तो क्या निकलेगा बाहर, पूरा पूरा नंबर निकलता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि अंदर तीन अंक तो बाहर दो अंक, तो कैसे बनेगा? आप अंदर तीन अंक है तो तीन का आधा कितना होता है, डेढ़, लेकिन निकलता तो दो अंक है। तो जब अगर Square Root के अंदर इवन नंबर हो, मतलब डिजिट क्या हो, इवन हो, दो चार छह आठ, तब तो क्या करना है, हाफ कर देना इजीली। अगर ऑड नंबर है जैसे एक तीन पांच, तो कुछ नहीं करना है, हाफ करने से पहले एक जोड़ना है उसमें, क्या करना है, हाफ करने से पहले एक जोड़ना है। मान लो रूट के अंदर पांच है, रूट के अंदर पांच डिजिट है, तो पांच पहले एक जोड़ो, छह, फिर हाफ करो, ठीक है, तो बाहर तीन आएगा, ठीक है। अगर रूट के अंदर तेरह संख्या है तो पहले एक जोड़ेंगे चौदह और फिर हाफ करेंगे। और अगर बहुत दिमाग में बात घुस गई है तो सात अंक हैं तो चार होगा, सात है तो क्या होगा, बाहर चार होगा, क्योंकि मैं हाफ तो कर रहा हूं, मैं हाफ तो सात का मैं हाफ कर रहा हूं, साढ़े तीन होता है, लेकिन मैं नंबर ले रहा हूं बड़ा वाला, नंबर ले रहा हूं बड़ा वाला, ठीक है। अगर लॉजिकली देखो तो ये भी ठीक है, इससे आपको पेन चलाना नहीं पड़ेगा, थोड़ा शॉर्ट पड़ता है।
इक्कीस अंक है, इक्कीस अंक है तो साढ़े दस होता है, ग्यारह होगा, ठीक है। बाकी जैसे याद रखना है आपको, इक्कीस में पहले जोड़ दीजिए, बाईस कर दीजिए उसको और फिर कर दीजिए। तो नोट नंबर नौ यही कहता है हमारा कि एन अंकों की किस संख्या के वर्गमूल, Square Root क्या बोलते हैं हिंदी में, वर्गमूल की संख्या एन बाई टू होती है यदि एन सम हो, यानी एन क्या हो, डिजिट्स क्या हो, इवन हो, और n plus one by two होगी यदि एन विषम होगा, यानी जो रूट्स के अंदर जो डिजिट्स हैं वो क्या है, अगर ऑड में है तो n plus one by two होगा, और एन कह किसको रहे हैं, ये ही, ये ही डिजिट्स को बोल रहे हैं एन, ठीक है। एन अंकों की संख्या, यानी यहाँ पे एन की वैल्यू तीन है, क्या है, एन की वैल्यू तीन है। ये देखो बारह सौ छियानवे, यहाँ पे एन की वैल्यू चार है, एन अंकों की संख्या, ठीक है। तो इवन है तो आंसर क्या होगा, एन बाय टू, तो ये चार अंक है तो चार बटा दो बराबर दो, ठीक है। अगर एन ऑड है, एन क्या है, ऑड है, तो कुछ नहीं, n plus one by two, यही हमारी प्रॉपर्टी कहती है, नौ नंबर, ठीक है। कोई समस्या किसी को? जो ना आए वो पूछो, अगर प्रॉपर्टी ना पढ़ रहे हो, समझ नहीं आ रहा कि एन कैसे होगा, ये कैसे होगा, तो पूछिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। अच्छा सुनना देखना, अगर किसी इवन नंबर का Square करोगे, ये क्या है, छह एक इवन है, Square करने पर ये इवन नंबर ही देगा, क्या देगा, इवन नंबर का Square इवन नंबर ही होता है, और ऑड नंबर का Square ऑड नंबर ही होता है। क्या होता है, ऐसा नहीं होगा कि इवन का Square करते ऑड हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। क्लियर है, ये बात याद रखना। और लॉजिकली भी देखो ना, अगर इवन में कुछ भी गुना करोगे ना तो इवन दे, क्या देगा, इवन देगा। देखो ना, छह एक इवन नंबर है, एक गुना करोगे तो भी छह देगा, दो करोगे तो भी क्या देगा, बारह इवन देगा, तो भी क्या देगा, अठारह देगा। देखो ना, इवन गुना कर रहे हो तो भी इवन दे रहा है, और गुना कर रहे हो तो भी ऑड देगा। अब यहाँ कह क्या रहे हैं, यहाँ हम कह रहे हैं इवन का Square निकालो, तो दोनों नंबर सेम है और इवन है तो even into even even देगा, ठीक है। इसी तरह ऑड इंटू ऑड ऑड देगा। क्लियर है, कोई समस्या किसी को? यही प्रॉपर्टी नंबर दस थी हमारी। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कह रहा है in the following number PO of digit are express in cross, यानी स्टार जो है ना उसमें दिया हुआ है। Find the number which is possible a perfect square of three digit number. कह रहा है तीन डिजिट नंबर का Square किया गया है, बताइए क्या होगा? तो आंसर या तो हमारा पाँच डिजिट में होगा या फिर छह में होगा, यही ना? तीन अंकों का Square करेंगे तो आंसर या तो पाँच डिजिट में या तो छह डिजिट में, यस और नो? आइए ऑप्शन पे आते हैं। सबसे पहले ऊपर वाला चेक कीजिए, दो चार छह, टिक मार दें क्या? नहीं, हो सकता है होगा, आगे हो सकते हैं छह हो जाए। इसको कहेंगे होल्ड पे, ये तो चार तो नहीं होगा, ये पाँच तो नहीं होगा, पाँच होगा, हो सकता है पाँच हो सकता है, लेकिन मैंने क्रॉस क्यों मारा फिर भी, मैंने क्रॉस क्यों मारा? अब आप लोग फंस गए यहाँ पे, ध्यान ही नहीं है किसी का। इवन नंबर के अंत में यूपीडी इसका दो नहीं हो सकता। अगर किसी भी Square नंबर, किसी भी इवन का अगर आप Square निकाल रहे हो या किसी का भी Square निकाल रहे हो तो यूपीडी दो उसका नहीं होता है। तो ये गलत तो है, बाय यूपीडी गलत है, बाय यूपीडी गलत है ये, ठीक है, ये तो ज्यादा ही हो गया, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका फाइनली सही हो गया। चलिए क्या ऑप्शन है आपका?
छः पाँच तीन चार एक।
ठीक तो है, ठीक तो है, छह अंक नहीं दिख रहा है आपको जी, काउंटिंग में छह अंक नहीं दिख रहा है। अरे यार काउंटिंग भी नहीं कर पा रहे, बताओ, बड़ा बुरा हाल है बच्चों का हमारे यहाँ का। चलिए अब बात करेंगे Square खत्म, अब बात करेंगे क्यूब की। अब बात करेंगे क्यूब। जिस तरह से आपने ये जाना था कि अगर Square नंबर है, अगर Square नंबर है और इसको प्राइम फैक्टर क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे, यानी अभाज्य गुणनखंड करेंगे, तो जब ये ब्रेक होगा ना तो क्या होगा, दो की पावर छह, यस और नो? देखो ना, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, दो चार सॉरी पांच, और चौसठ था ना, ठीक है। क्या हो गया, यानी ये क्या होना चाहिए, Square में इवन होना चाहिए, यस और नो? यानी पावर क्या होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए, यानी कहो कि दो दो के मल्टीपल होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, दो या दो के मल्टीपल होनी चाहिए। उसी तरह क्यूब कहता है कि कोई नंबर है, हमको नहीं पता कोई नंबर है, अगर ये क्यूब नंबर रहा होगा, अगर ये क्यूब नंबर रहा होगा, जब इसको प्राइम फैक्टर कर क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे, यानी अभाज्य गुणनखंड करेंगे, तो जो भी ये टूट के आएगा दो तीन पाँच जो भी आएगा, इसकी पावर हमेशा क्या होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए, तीन या तीन के मल्टीपल में होनी चाहिए, तभी ये क्यूब होगा, तभी ये, अदरवाइज ये क्यूब नहीं होगा। आपको भी पता है ना, आठ एक क्यूब नंबर है, जब ब्रेक करते हैं तो क्या आता है, दो की पावर तीन, यस और नो?
पांच सौ बारह एक क्यूब नंबर है, पता है ना क्या होगा? आठ का क्यूब है पांच सौ बारह, यस और नो? तो यानी क्यूब नंबर को अगर प्राइम फैक्टर करेंगे, क्या ये प्राइम फैक्टर हुआ जी? नहीं ना, ब्रेक करेंगे, ठीक है। यहां क्या होगा, कितना होगा बताओ? अरे बुड़बक, कितना था ऊपर? दो की पावर तीन इंटू ये, यही ना, कॉमन सेंस लगाओ। और पावर क्या होता है आपस में? गुना होता है, पता ना, ब्रैकेट के अगर बाहर पावर क्या होता है आपस में? गुना होता है, ये बात याद रखना। चलिए, तो यानी ये बात हमें चलिए पता कि कोई भी क्यूब नंबर है अगर उसको हम तोड़ेंगे तो क्या मिलेगा हमें? पावर क्या मिलेगा? तीन या तीन के मल्टीपल मिलेगा। क्या मिलेगा? तीन या तीन के। चलिए, अगर ये बात समझ गए तो अगली प्रॉपर्टी देखते हैं। जैसा आपने देखा था कि डिजिट सम Square के केस में डिजिट सम क्या रहा था? एक चार सात नौ। क्या रहा था? एक चार सात नौ। यहां पर आपका आता है एक आठ नौ। अगर आप देखना भी चाहो, एक का क्यूब क्या? एक, दो का क्यूब कितना? आठ। ये ऑर्डर में रिपीट करता है, ऑर्डर में रिपीट करता है, एक आठ नौ, एक आठ नौ, ऐसे रिपीट करने लगता है। देखो जरा, पांच का क्यूब क्या? अब देखो अगला क्या होगा? तीन का क्यूब, तीन का क्यूब क्या होगा? सत्ताईस। एंड देखो सत्ताईस मतलब क्या? नौ। चार का क्यूब क्या होगा? चौसठ मतलब क्या? एक। पांच का क्यूब कितना? मतलब कितना? आठ। अगला छह का दो सोलह, यस और नो? दो सौ सोलह कितना हो गया? नौ। देखो ना, एक आठ नौ, एक आठ नौ, यानी क्यूब नंबर का अगर कोई नंबर क्यूब नंबर है, सुनो, अगर कोई क्यूब नंबर है तो उसका डिजिट सम क्या होगा? एक होगा, आठ होगा और नौ होगा। एक होगा, आठ होगा और नौ होगा, और कुछ नहीं होगा। लेकिन मैं इसका उल्टा कहना नहीं चाह रहा, इसका मैं उल्टा कहना नहीं चाह रहा कि किसी का एक आठ नौ है तो क्यूब नंबर होगा। कैसा? देखो ना, एग्जाम्पल लो, बहत्तर क्यूब नंबर है, क्यूब नंबर है जी? अरे नहीं है जी, अरे बेवकूफ नहीं है, देख क्या रहे हो मेरी तरफ, पता नहीं होगा नहीं होगा, अरे बेवकूफ दिख रहा है, यानी आपको याद नहीं है। तो इस बात पे ना तो लठ निकाल के आपकी पीठ फाड़ देनी चाहिए इन सबकी। इस बात पे आप सबकी पीठ फाड़ देनी चाहिए लठ निकाल के। कितनी बार कहा है, एक से लेके पचास तक Square, एक से लेके कम से कम तीस तक क्यूब। मैं तो कहता हूँ चालीस तक करो तो मर मर के तीस तक रहेगा याद। और दो से लेके तीस तक पहाड़े रट्टू तोते की तरह है, याद होना चाहिए। ऐसे तो कर देते हो गर्दन, लेकिन फिर करते क्यों नहीं, क्यों नहीं हो। चलिए ऑनलाइन वालों आपके लिए भी स्पेशल वार्निंग, जिन लोगों ने पहाड़े याद नहीं किए बेटा, पहाड़े Square क्यूब टेबल, एक से लेके पचास तक Square, एक से लेके तीस तक क्यूब और दो से लेके तीस तक पहाड़े। और कोशिश करो पहाड़े पीछे से याद करो, शुरू के पहाड़े आप लोग को याद ही रहते हैं तो उसमें समय बर्बाद ना करें, पहले उनतीस फिर अट्ठाईस सत्ताईस ऐसे याद करें, ठीक है। चलिए I think ये बात समझ में आ गई होगी आपके कि क्यूब नंबर का जो डिजिट सम है वो एक आठ और नौ होगा, ठीक है। आगे हम बढ़ेंगे। चलिए मेरी बात समझना, कह रहा है कि क्यूब नंबर हमेशा आठ से कटेगा। क्या है? एक इवन क्यूब नंबर। क्या है? एक इवन क्यूब नंबर सम पूर्ण घन, यानी इवन क्यूब नंबर क्या होगा? हमेशा आठ से कटेगा, आठ से कटेगा। देखो ना इवन नंबर है तो आठ से तो कटेगा ही, इवन नंबर आठ से कटेगा क्योंकि आठ में क्या होता है टू टू टू, और कोई इवन नंबर दो से तो कटेगा। इवन नंबर आठ से क्यों कट रहा है? क्योंकि आठ के अंदर दो छुपा हुआ है, है ना। और आपको पता है कोई भी इवन नंबर दो से डेफिनेटली कटेगा। दो से कटने का रूल ही क्या है? अगर इवन नंबर है तो दो से कटेगा। तो कोई भी अगर क्यूब नंबर है और वो क्या है, इवन है, तो क्या होगा वो? लेकिन इसका मतलब ये नहीं कोई नंबर आठ से कट रहा है तो क्यूब हो गया। क्यूब है, क्यूब पहले से है, तो अगर आठ से काटेंगे तो क्या देगा? आठ से कटेगा, आठ से कटेगा। लेकिन कोई नंबर आठ से कट रहा है इसका मतलब नहीं कि वो क्यूब है, इसका मतलब वो नहीं है क्यूब है, ठीक है। क्लियर, समझ गए? हाँ, तो रिवर्स में नहीं होगा भाई, यहाँ पे ये नहीं कि सीधा भी सही और उल्टा भी सही, वो पॉसिबल नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए।
कह रहा है वह न्यूनतम संख्या ज्ञात करें चौवन सौ में गुना करने पर पूर्ण घन यानी क्यूब नंबर दे दे, यस और नो। तो आपको पता है कैसे निकलेगा, चौवन सौ क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे, क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे, यस और नो। तो आपको तो भली भांति परिचित है, कैसे किया था पिछली बार, अब तो कर ही दोगे, यस और नो। दो की पावर तीन इंटू पांच की पावर तीन की पावर तीन इंटू पांच की पावर दो, यस और नो, यही ना था। कैसे, ये सौ ब्रेक होगा किसमें, पांच का Square इंटू दो का Square, और ये सत्ताईस दूनी चौवन है ना, सत्ताईस में क्या था, तीन का क्यूब इंटू दो का पावर वन, ठीक है, तो वो आएगा। क्लियर। तो बाबू ये तो पहले से ही क्यूब है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ये पहले से ही क्यूब है, इस असुरा क्यूब नहीं है। क्या गुना कर दें, पांच गुना कर दें, यस और नो। एक पांच गुना करें क्या हो जाएगा, पांच की पावर तीन जाएगा। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या था हमारा, रिक्वायर्ड नंबर क्या था, पांच। क्लियर है। अब कहता भाग करना है, तो जो पांच की पावर दो है इसे क्या करते हैं, पच्चीस से भाग दे देते। पांच की पावर दो मतलब क्या, पच्चीस, तो कट जाता, ये हट जाएगा तो भी क्यूब है। दो ही तरीके हैं, या तो इसे क्यूब बना दो या तो इसे क्यूब हटा दो। अगर कहता हटा दो यहां पर तो पच्चीस से भाग देते तो क्या था, हट जाता। पांच के Square से भाग दोगे तो हट जाएगा ना जी, और पांच का Square मतलब क्या, पच्चीस। अगला क्वेश्चन देखिए जरा, तो आंसर कौन सा है भाई, सी वाला ऑप्शन सही है, पांच नंबर। देखो वही क्वेश्चन आ गया जो मैं कह रहा था अभी आपको, कह रहा चौवन सौ में, चौवन सौ में किससे भाग दें, तो आपको तो पहले से परिचित हैं कि क्या करें, ये क्यूब ये क्यूब यही हटाना पड़ेगा, क्योंकि भाग देने का मतलब है, भाग देने का मतलब होता है कम करना, ठीक है, गुणा का मतलब क्या होता है, ज्यादा करना। तो पच्चीस रिक्वायर्ड नंबर क्या है, रिक्वायर्ड नंबर क्या है भाई, पच्चीस से भाग देंगे, पांच का Square मतलब पच्चीस, पांच के Square से भाग देंगे तो क्या होगा, पांच का Square पांच का Square काट लेगा। चलिए ये बात सहमत है, ऑनलाइन में समस्या किसी को? अरे यार फालतू कमेंट मत करो, फोकस करो पढ़ने पर। चलिए, बहुत लोग क्या करते हैं ना, कुछ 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 फालतू की बातें करते रहते हैं।
चलिए पंद्रह नंबर देखिए, ये देखिए मस्त क्वेश्चन है, कैट का क्वेश्चन है, कैट का क्वेश्चन है। थोड़ा लेवल बढ़ गया है, SSC से ऊपर चले गए हैं हम, तो बनाइए, क्योंकि आजकल SSC यहीं से कॉपी करने की कोशिश कर रहा है। One seven five X Y six, ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। यहाँ पर ये दो लोग अननोन है, ये दो लोग अननोन है। हमें एक कंडीशन दी गई है कि x माइनस वाई बराबर फाइव, और y का मान पूछा है, y का वैल्यू पूछा है। जो पूछा है मतलब ये जो वैल्यू दी गई है किसकी है, ये y की वैल्यू क्या है, क्योंकि पूछ y रहा है तो मतलब दिया भी तो y होगा ना, यस और नो। Y का वैल्यू पूछा है, इसका मतलब जो ऑप्शन दिया है क्या है, इसमें से कोई एक y होगा, यानी y की वैल्यू गिवन है, यस और नो। इस टर्म को देखकर क्या दिख रहा है आपको, कुछ दिख रहा है? मैं इसको देखकर सिर्फ इतना समझाऊं कि x बड़ा होगा, x क्या होगा, बड़ा होगा, तब ना बड़े में छोटे घटने पे क्या देगा, पाँच देगा, यस और नो, यस और नो, क्योंकि x एक अंक है, x क्या है, एक डिजिट है। बाबू सुनो, four seven three, four seven three, ये क्या डिजिट, ये क्या डिजिट, और ये पूरा क्या नंबर ट्वेंटी सेवन, ये क्या डिजिट, ये डिजिट, और ये पूरा नंबर वन जीरो थ्री, ये डिजिट और ये पूरा नंबर। डिजिट एक नंबर को बोलते हैं, अगर एक से अधिक हो गया क्या बोलेंगे उसे, नंबर बोलेंगे। ये जो एक्स वाई है यहाँ जो छुपा हुआ है, एक्चुअली में नंबर नहीं है, ये क्या है, डिजिट है, एक पूरे नंबर में एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है। अब कह रहा है एक्स माइनस वाई बराबर पांच है, यानी एक्स बड़ा होगा, यानी एक्स बड़ा रहा होगा, यस और नो। बड़े में से छोटा घटेगा तब ना आएगा। कोई समस्या किसी को, यस और नो। अब एक बात और समझ लो आप यहाँ पे, ये क्या है, क्यूब नंबर, क्या है, क्यूब नंबर। अभी मेरे पास कोई उपाय तो है नहीं क्यूब के लिए, एक क्या बचा, डिजिट सम, क्या बचा, डिजिट सम, यस और नो। और कोई तरीका है, चलिए देखते हैं। देखिए जरा, तो निकालिए, सात एक आठ, आठ पांच तेरह और छह उन्नीस, उन्नीस मतलब दस, दस मतलब एक, एक आया, ठीक है, एक और plus x plus y, yes और नो। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, सॉल्व करें।
अब देखिए मेरे को वैल्यू किसकी गई है, y की, तो मैं ना y की वैल्यू यहाँ पुट करता हूँ, क्या करता हूँ y की वैल्यू यहाँ पुट करता हूँ। जैसे ही y की वैल्यू पुट करूँगा x की ऑटोमेटिक वैल्यू आ जाएगी। देखो जरा कैसे, अगर y की वैल्यू वन रखता हूँ तो x कितना है मेरा, x मेरा छह होगा, तब ना छह माइनस एक पांच होगा, यस और नो। तो अब इसका ds मेरा ऑलरेडी आ चुका है, ds क्या आ चुका है ऑलरेडी मेरा, हम्म, one plus x plus y, यही मेरा ds पहले से आ चुका है। अब देखो x छह है और y एक है, तो x की जगह छह और y की जगह एक, तो छह और एक सात और एक आठ, ds आठ हो सकता है, हाँ हो सकता है। तो उस केस में उसे हम कुछ नहीं करेंगे, आगे बढ़ना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। चलिए आगे बात करते हैं तीन की। अगर मेरा y क्या होगा, y तीन होगा तो x को क्या होना पड़ेगा, आठ, x को क्या होना पड़ेगा, आठ। अगर मेरा x आठ है तो आठ एक नौ और तीन बारह, बारह मतलब तीन, क्या तीन होगा, नहीं, तीन मेरा नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि ds तीन नहीं है। क्या है ds, ds क्या आ रहा है बोलिए, बहुत बढ़िया, एक काट में। चलिए आगे बढ़ेंगे, चार को लेंगे। अगर y मेरा चार है तो ये क्या होना पड़ेगा, नौ, y चार तो ये नौ, तो ds क्या आ रहा है, पांच, ds क्या आ रहा है, पांच, तो ये भी नहीं होगा। अब बात करते हैं पांच नंबर की। अगर <clears throat> देखो y फाइव, y फाइव तो इसे क्या होना पड़ेगा, दस, जो कि पॉसिबल नहीं है, नॉट पॉसिबल। क्यों नॉट पॉसिबल, आप ध्यान से देखो तो x एक डिजिट है, x क्या है, एक डिजिट है, लेकिन यहां पर क्या है, ये नंबर है, क्या यहाँ पे नंबर है, यहां पर कोई एक अंक होगा ना जी, एक से लेकर नौ तक अंक हो सकता है, दस नहीं हो सकता, तो क्या हमारा ये भी गलत हो गया, ये सही है, ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ेंगे सोलह नंबर की तरफ।
फिर से उसी तरह क्वेश्चन है, nine five two x y two eight, तो यहाँ पे कह रहा है एक्स माइनस वाई आपका सेवन है, वाई का वैल्यू पूछ रहा है, यानी वाई का मान ही गिवन है, यस और नो। आइए निकालते हैं, कोई दिक्कत? देखिए ये तो नौ खत्म, पाँच और दो सात, सात और दो नौ खत्म, यानी आठ प्लस एक्स प्लस वाई, यही निकलेगा मेरा डीएस, यस और नो। अब y पूछा है तो मतलब y का वैल्यू गिवन है, y का वैल्यू। चलिए अगर मैं रखूँगा, अब देखिए क्या कह रहा है, x माइनस वाई बराबर सात, यानी x बड़ा होगा, यानी ये समझ में आ रहा है आपको बात, मैं बड़ा वैल्यू पे रख आता है x का, क्योंकि यहाँ पे x बड़ा होगा, ठीक है। चलिए पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, वन कह रहा है, अगर y का वैल्यू वन, y का वैल्यू ये हमारा कह रहा है x माइनस वाई बराबर सेवन है, तो y का वैल्यू वन, तो ये x कितना होगा एट, x कितना होगा, तो एट और वन रखेंगे तो ds क्या आएगा, आठ आएगा, तो ds आठ आ सकता है क्या, ds आठ आ सकता है क्या, एक आठ नौ यही आ रहा ds हमारा, यस और नो, हाँ तो ये तो आ सकता है, तो वन को अभी आगे बढ़ जाएँगे। चलिए y अगर मेरा दो होगा, y दो होगा तो ये क्या होना पड़ेगा इसको नौ, ये देखो नौ ये यहाँ आएगा और यहाँ आएगा, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस का मतलब दस है ना, दस का मतलब एक, तो एक तो आ ही सकता है। चलिए चेक करते हैं फोर्थ वाला, चेक करते हैं फोर्थ वाला क्या है भाई, चार, क्या है चार, रख के देखिए चार कितना आ रहा है, चलिए रखिए फटाफट, बताइए कितना आ रहा है, कितना आया जल्दी बताइए, ऑनलाइन वालों कमेंट करो फटाफट, बोलिए।
समय लगाते हैं जी बोलने में। कितना आया? चार रखो। अगर ये चार तो इसे कितना होना पड़ेगा? हम्म ग्यारह। यस और नो? जो कि पॉसिबल, हाँ तो वही तो पॉसिबल नहीं है, तो चार केस में तो ये पॉसिबल नहीं होगा। ठीक, अगर रखेंगे जीरो तो क्या होना पड़ेगा? सात। तो आठ और सात पंद्रह, पंद्रह मतलब छह, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। यानी मेरा पहला और दूसरे में लफड़ा है, पहला और दूसरे में लफड़ा है। तो आइए, तो नंबर बनेगा नाइन फाइव टू। अब देखो, अगर आप एक बार नंबर बनाना चाहोगे, जब आप वन रख रहे थे तो एक्स क्या होता आपका? एट वन टू एट, ये होता आपका, यस और नो। दूसरा क्या होता? Number nine five two, yes और नो। अब क्या वैल्यू है आपकी? दो है, तो ये नौ होता, यस और नो। यही ना होता बाबू, कोई दिक्कत? अब क्यूब नंबर की थ्योरी क्या कहती है बताइए। आप क्या तरीका अपना है यहाँ पर ऑनलाइन वालों, जरा गेस करो, बताओ अभी हम क्या करेंगे, जल्दी बताइए। देखो सही बोल रहा हूँ सर, आठ से भाग देंगे, बिल्कुल सही बोल रहा है। चलिए याद है ना, अगर क्यूब नंबर होगा तो वो आठ से भाग कब? जब वो इवन होगा। ध्यान से देखो, ये दोनों ही इवन है, ये क्या है? दोनों ही इवन है। तो आपको ये पता है कि ये तो पूरा पूरा आठ से कटेगा, क्योंकि अंतिम में तीन अंक जो है सोलह अट्ठाईस सौ अट्ठाईस कट रहा है। ठीक है, इसकी बात करें तो देखते हैं कट रहा नहीं कट रहा। तो सोलह कम सोलह कितना बच गया? छह बचेगा ना जी, अड़सठ। तो कटेगा आठ से? नहीं कटेगा, आठ आठ चौसठ, चार बच जाएगा, इसलिए ये गलत हो गया, यानी ये आपका गलत है और ये आपका सही। कैसे किया लॉजिकली देखिए। अब इसको ऐसे मैंने स्लो स्लो करवाया तो आप ये मत समझिएगा कि इसमें सर बहुत समय लगा, नहीं, ये क्वेश्चन इतना समय नहीं टेक करना चाहिए, क्योंकि मैं सिखा रहा हूं तो भाई आपको थोड़े बच्चे जो हैं कुछ ज्यादा ही वीक हैं तो लेना पड़ा स्लो स्लो, अदरवाइज ये एग्जाम में कैसे बनता।
कुछ नहीं करना। ये नंबर दिया है, नंबर हमने देखा और देखा x माइनस वाई बराबर सात, यानी x बड़ा होगा, यहाँ समझ में आ गया। आइए, ये नौ खत्म, पाँच दो सात, दो नौ खत्म, यानी आठ आया, तो आठ प्लस एक्स प्लस वाई, ये मेरा क्या आ गया, यही तो मेरा डीएस है, यही तो मेरा डीएस है। मुझे पता है कि एक आठ नौ होता है, लिखूँगा नहीं, बस मन में रखूँगा, एक आठ नौ होता है। जैसे ही मैं वन रखूँगा, देखो मैं यहाँ रख रहा हूँ, वन रखते ही ये क्या हो जाएगा, क्योंकि मुझे चाहिए तो सात, तो ये क्या जाएगा नौ, नौ खत्म, तो आठ डीएस हो सकता है, आठ डीएस हो सकता है। अगला आओ, दो रखने पे ये नौ देगा, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह मतलब दो, आठ और दस एक हो सकता है, ठीक है। अगला चार, चार होगा नहीं, क्योंकि चार रखते ही क्या होना चाहिए इसको, ग्यारह पॉसिबल नहीं है। जीरो रखूँगा तो क्या हो जाएगा सात, ये भी पॉसिबल नहीं है, यानी बचा दो मेरे पास, एक और दो। ध्यान देना, जब नंबर बनेगा यहाँ पर एक और दो, यानी y की वैल्यू मुझे दी गई है, y की वैल्यू दी गई है, तो देखो y की वैल्यू एक बार एक है, एक बार दो है। जैसे मैं रखूँगा एक, तो ये पूरा, मुझे पता है ये इवन नंबर है, मुझे पता है ये एक रखते ही ये पूरा कट जाएगा, एक रखते ही ये पूरा कट जाएगा आठ से, और जैसे रखूँगा ना दो तो नहीं कटेगा, यानी मेरा पहला आंसर था, मैं बनाता नहीं इसको, मैं बनाता बस, मैं इतना लिखता बस, ठीक है। तो ये मत समझिएगा आप कि अगर मैंने स्टेप लंबा लिख दिया तो उसमें बहुत टाइम लग रहा है, नहीं, ये सब क्वेश्चन तीस सेकंड में एक्चुअली में बनता है। क्लियर है, कोई दिक्कत? देखो जब ये कहता है ना क्या कि कुछ गुना करो या कुछ भाग दो और बताओ, बताओ Square नंबर कौन सा है, मतलब वो Square नंबर होगा या नहीं होगा, तो गुना या भाग कर कर बताना बहुत आसान होता है। प्राइम फैक्टराइज करते हैं, अगर कहेगा गुना करने के लिए तो बना देंगे, अगर नहीं होगा तो, और भाग करने के लिए तो काट लेंगे जो नहीं होगा, यस और नो, यही करते हैं। देखो ना, अब कह रहा है गुना करके बताओ, क्या गुना कर दें, क्या गुना कर दें, तो गुना कर देंगे। कहेगा भाग करने के लिए तो जो एक्स्ट्रा होगा उसे निकाल लेंगे, यही तो क्या था हमने उस टाइम हमारे पे क्या है, पांच की पावर दो थी, हमने क्या किया, एक गुना कर दिया है ना पिछले क्वेश्चंस में, और जहाँ पांच की पावर दो एक्स्ट्रा थी भाग में क्या कर लिया, उसे काट लिया। लेकिन जब कह दे कुछ जोड़कर या कुछ घटाकर, क्वेश्चन देखो कह रहा है five zero six nine seven one में कौन सी सबसे छोटी संख्या घटाया जाए ताकि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो, यानी परफेक्ट Square नंबर हो। Five zero six nine seven one में क्या घटाया जाए, यानी सब्सट्रैक्ट किया जाए कि हमें क्या मिल जाए, तो इसका कोई तरीका नहीं है, इसका कोई तरीका नहीं है, आपको बाय प्रोसेस ही करना पड़ेगा। बाय प्रोसेस क्या, डिवीजन मेथड या प्राइम फैक्टर करना पड़ेगा आप इसको। तो बाय डिवीजन मेथड देखते हैं इसको, ठीक है। फिलहाल कोई तरीका नहीं है इसके लिए। चलिए पचास, उनहत्तर और इकहत्तर। अब जरा फिर से एक बार देख लीजिए, एक बार तो आप पाला पड़ चुका है इसका, ठीक है, पता है ना, दो बार लिखते हैं, क्या करते हैं, दो दो का पेयर बनता है, क्या बनता है, दो दो का, यहां तक क्लियर है। जिससे भी भाग देना होता है लिखते दो बार लिखते, और जो आंसर आता है साइड में लिखते हैं, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो। अब उतरता दो अंक है, क्लियर। चलिए तो पचास है तो सात सते उनचास, यस और नो, सात सते उनचास, यस और नो, कोई दिक्कत? तो सात सते पे आया तो सात यहाँ आएगा, कोई दिक्कत बाबू नहीं ना अब तक। तो देखिए यहाँ तो क्या बचेगा, एक बचेगा, और यहाँ जुड़ेगा ये, यस और नो, चौदह, यस और नो जुड़ता है, बताया था आपको। दो अंक उतारेंगे। अब ये क्या बन गया, 169, क्या बना, 169 बना, यस और नो, सहमत है यहाँ तक। अब कह रहे हैं क्या कर दें, क्या गुना करें, तो देखो ना ये चौदह है, अगर इसको वन करोगे, वन और वन लिखोगे तो क्या हो जाएगा, 141, क्या बनेगा, 141, ठीक है, क्योंकि दो लोगे तो दिक्कत देने लगेगा, ठीक है। 141 इंटू वन करने पे, क्योंकि गुना करना होता है, तो 141, तो कितना बचेगा बताइए, घटाइए कितना बचेगा, 28 बचेगा, यस और नो। और यहां से फिर दो अंक उतरेगा, यस और नो, और यहां क्या होगा, इस पार्ट पे जुड़ेगा, है ना, 142, यस और नो। लिखते हैं जोड़कर बाबू, लिखते हैं जोड़कर। अब ये 2800 है और ये क्या 142 है, यानी अगर मैं दो लगा दूं इस पे और दो कर दूं, 1422 हो गया, 1422 हो गया, तो यहां क्या हो जाएगा, दो बार में, दो बार में क्या हो जाएगा, 2800। इस नंबर तक पहुंचना मेरा एम होता है, इस नंबर तक मेरा पहुंचना एम होता है। चलिए तो माइनस करेंगे, कर लीजिए माइनस, ग्यारह में से चार गया सात और छह में से चार गया दो, ये तो पूरा कट ही जाएगा, यानी क्या बचा, सत्ताईस। तो ये 712 के Square से 27 ज्यादा है, क्या है? जो रिमाइंडर बचा वही आपका ज्यादा होता है। क्या होता है? वही आपका ज्यादा होता है। ये बात से आप लोग सहमत हैं कि नहीं? यस और नो? जो रिमाइंडर बचता है वही ज्यादा होता है। अगर घटाने को कहता है, कहता है कि बताओ कौन सी संख्या घटाई जाए, कौन सी संख्या घटाई जाए, तो काम आसान होता है, यहीं तक करना होता है, और यही संख्या घटेगी तो हमारा आंसर आ जाएगा, यानी 712 का Square. लेकिन दिक्कत तब खड़ी जाती है कब, जब कहता है क्या जोड़ दें इसके अंदर कि अगला Square आ जाए, क्या आ जाए? अगला Square आ जाए। तो करना क्या पड़ता है, यहाँ से एक स्टेप आगे बढ़ता है, पहले अगला Square निकालेंगे, 713 का Square निकालेंगे, और जो नंबर है जो आया घटाएंगे, तो क्या करेंगे, जो आया घटाएंगे, यस और नो। तो जो बचेगा वो डिफरेंस वही जोड़ने पर आएगा, ठीक है, क्लियर है? कोई दिक्कत किसी को? पक्का? सर एग्जाम में इतना समय थोड़ी होता है कि हम मेथड का प्रयोग करें, बेसिक मेथड का। क्या कोई और जुगाड़ नहीं है? क्या कोई और जुगाड़ नहीं है? हाँ, एक जुगाड़ है। जुगाड़ क्या कहो, अब तक जितने क्वेश्चन पीछे एग्जाम में आए हैं उस पर हमारा काम ऑप्शन से हो जाता है, ऑप्शन से हो जाता है। मैं आज तक इस मेथड पर कभी नहीं आया, ठीक है। हमारा काम ऑप्शन से ही हो जाता है। क्या होता है? ऑप्शन से ही हो जाता है, ठीक है। आइए मैं दिखाता हूं कैसे। कह रहा है 50, 69, 71। आपको भी 99.99% जरूरत नहीं पड़ेगी इस मेथड की, ठीक है। तो नहीं आया तो चिंता मत कीजिए, आगे फिर से सिखाएंगे विस्तार से। और देखो कुछ चीजें ना घर जाके खुद सीख लिया करो, कुछ ना आए थोड़ा सर्च मार लो, इतना रील घुमाते हो थोड़ा देख लियो कर भाई ये कैसे निकलता है डिवीजन मेथड, ठीक। तो मेरे बोलने जरूरत ना पड़े, जो चीज आपको ना आया ना बेसिक बेसिक थोड़ा बहुत सीख भी लिया करो खुद से भी। मैक्सिमम चीज आपको मैं सिखाऊंगा, लेकिन यहाँ जो बहुत बारीक चीजें हैं कई बार मैं समझ आती हैं, आप नहीं समझ पाते, तो आप एक बार थोड़ा उनको सर्च मार लिया करो। ये है क्या कह रहा है, क्या घटाया जाए, वास्तविकता में इन्हीं में से कुछ घटाया गया होगा, ऐसा नो। क्या घटाया जाए तो इन्हीं में से कुछ घटाया गया होगा दोस्तों, तो घटाओ, घटाओ 26, क्या आएगा 26 घटाने पे, 11 में से 6 गया 5, 11 में से 6 गया 5, यस और नो, और 6 में से 4 गया 2 गया 4। ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि किसी का अगर वो क्या है Square नंबर है और पाँच है तो टीपीडी क्या होना पड़ेगा इसको? टीपीडी क्या होना पड़ेगा? दो होना पड़ेगा, जो कि नहीं है, जो कि नहीं है। आइए अगली बारी किसकी? तेईस की। अगली बारी तेईस हटाइए, ग्यारह में से तीन गया क्या? आठ। किसी के अंत में आठ हो ही नहीं सकता, किसी के अंत में आठ हो ही नहीं सकता। यस और नो? कट गया। चलिए अब बारी किसकी? सत्ताईस की। सत्ताईस की ना, तो ग्यारह में सात गया चार, हाँ चार हो सकता है। और छह में से छह में से दो गया कितना? चार। ये पॉसिबल है। आगे बढ़ जाएँगे, आगे बढ़ जाएँगे, नेक्स्ट पे आएँगे, अगले पे सैंतीस, ग्यारह में सात गया कितना? चार। अब छह में तीन गया तीन, बताया था ना अगर चार है तो यहाँ इवन होना पड़ेगा, क्या होना पड़ेगा? इवन। तो ये भी गलत है और ये मेरा, ये मेरा सही आंसर, ये मेरा सही आंसर। तो मैंने कभी भी बेसिक मेथड से इसको नहीं बनाया एग्जाम्स में या कभी सॉल्व करते वक्त, जरूरत ही नहीं पड़ती है। जो मेरे चार हथियार है ना, मेरे चार जो चुन्नू मुन्नू हैं, उनसे मेरा हर बार काम जाता है, मुझे कभी जरूरत नहीं पड़ती इस बेसिक मेथड की। ठीक है, इस बात से आप लोग एग्री हैं? यस और नो? चलिए तो ठीक है, आज की सेवा समाप्त करते हैं, समय ज्यादा हो गया, तो कल यहीं से शुरू करेंगे 18 क्वेश्चन के साथ। अगर किसी को ऑनलाइन में डाउट है तो जरा बताइए फटाक से। आ गया सबको। हाँ हाँ, कल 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 ये जो आप बोल रहे हैं ना, जस्ट कल कराएँगे। अगला क्वेश्चन बेटा वही था, देख के पूछा जी। चल ठीक है, तो समाप्त करते हैं आज क्लास, तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए till then bye bye and take care.